हेलो माई डियर फ्रेंट्स वेल्कम टॉ माई चैनल में हुमाद्वी रश्मी आज के वीडियो में मैं आपको महंदी की कौन बनाना सिखाऊंगी तो फ्रेंट्स वीडियो पूरा देखना ताकि आप कुछ भी मिसना कर जाए आप देख सकते हैं यह गिप्ट जो पैक करते हैं इसी तरीकी की जो शीट होती है और यह मैंने कॉर्णर को मोड दिया है तिकोन तरीके से बना दिया है और इसको में कट कर लोगी तो फ्रेंट्स वीडियो पूरा देखना वरना बहुत कुछ मिस्स कर जाएंगी आप लोगोने कई बार मुझसे रिक्वेस्ट किया है तो इस जो हमारा सीधा वाला हाथ है वो मेंदी की कोन को उपर की तरफ से उसे सपोर्ट करेगा और जो उल्टा हाथ है वो मेंदी की कोन को नीची की तरफ से सपोर्ट करेगा तो वह आपको देखना है कि किस तरीके से में गुमारी हूं ऐसे कोशिशा भी करिए अगर बाई चांस अगर आपको लगता है तो आप थोड़ी के लिए उसे किसी चीज की नीचे मलब प्लेन करके दबा के रख दीजे तो थोड़ी के वह सीधी हो जाएगी तो फंट जैसा नहीं कि आपको नई शीट लाने की ही जरूत पड़ेगी और मैं पूरी गारंटी सिगा सकती हूं कि आप आपके पास घर पर जरूर होगी मैं भी आपको दुवारा से बताओंगी और आप देख सकते हैं यही मलब आप शीट यूज करें आप कोई भी शीट यूज कर सकते हैं बस आपको कमफर्टेबल होने चीजिए वैसे में ज़्यादा तर यही वाली शीट यूज करते हूं इ तो अभी आपने देखा कि कभी कौन थोड़ी बड़ी कभी पतली हो रही है तो आपको यही पर ध्यान देना है बहुत अच्छे से जब आप पहली बार बनाओगे तो हो सकता है इस तरीकी की प्रॉब्लम आए तो टेंचन मत लीजिए बार बार बनाने की कोशिश कीजिए वीडियो को थोड़ी के लिए रोग दीजिए और बड़े ध्यान से देखे मैं पूरी गारंटी से कह सकते हूं कि आपसे मेंने कोन बहुत अच्छी बनेगी अभी आप देखेंगे कि मैं जो टेप लगाऊंगी वो बिल्कुल सीधे सीधे लगाऊंगी अपसर आपने देख को नहीं बना पाते हैं मैं उन के लिए बता रही हूं और देखो याप पहले आप यह ना मलब देख रहे हो कि या माधी की जो नेल पेंड़ वो विल्कुल नमना शेट से मैच कर ली तो यहां नेल प्रेंट में मत धिहान देना है ना अब लोग जो मैं आपको शिखा रही ह तो आप उसे दुबारा भी निकाल सकते हैं जैसे भी मैंने निकाला और मैं आपको बस इसलिए आपकी तरह ही बता रही हूँ ताकि आपको आसान लगे अगर इस तरह की प्रॉलम आए तो आप टेंचन ना ले दुबारा से बना के देख लीजे और आप देखेंगे कि बस एक मेहंदी भरेंगे और मैं भी आपको बताओंगी हाँ मैंने आपको फिल करके नहीं बताया है बस आपको बताया है कि किस तरीके से आपको भरना है क्योंकि मेरे पास इस तरह की कॉमेंट आते हैं इसलिए मैं बता रही हूं इस जगे से आपको हलका सा कट लगा देना है मेरे देख रहे हैं तो बस यह आपको बहुत अच्छे से द्यान रखना है आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और मेहन्दी की कौन को जो उसकी नोक होती है वो कट करना भी बहुत बड़ी बात होती है उसको बहुत अच्छे से कटना होता है तो यह भी आप वीडियो में देखते जाएं कि नोक कैसी बनी है और आप देखेंगे कितनी स्मूध सी जो नोक मलब कटने के बाद जो मैंने निकल रही है न वाकई में देखने लाइक है और आप यह ना सोचेगा कि मैंने यार यह परपल बनाई थी तो यह वाइट सिल्वर कलर की कैसे हो गई मेरे श्वास है कि आपको आज करी तरीका पसंद आया होगा समझ में भी आया होगा तो प्लीज मज़े कॉमेंट करके जरूर बताना वीडियो को लाइक को शेयर करना बिल्कुल मत बुलना मिलती हूं मैं नेक्ट वीडियो में तब तक अबना ध्यान रखिए खोश रहिए बाब झाल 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 झाल